दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं Devesh. दोस्तों कल जो है हिंदू नववर्ष आ रहा है। आपने हैप्पी न्यू ईयर तो बहुत मनाया है, इस बार हिंदू नववर्ष मनाइएगा। रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों पर मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे भैया जी कि Xi Jinping भैया जी रूस पहुंचे हैं। तो रूस ने भैया जी धमकी दी है किसे? आईसीसी को। अभी कुछ दिनों पहले उन्होंने वारंट जारी किया था पुतिन के खिलाफ। तो भैया जी रूस ने क्या कहा है? तो मोदी जी भैया G20 समिट है, कहाँ हो रही है? Arunachal प्रदेश। चीन की हालत भैया छचंदर वाली हो गई है, ना निगलते बन रहा है ना उगलते बन रहा है। तो साथ में भाई साहब भारत चीन का जो संघर्ष है उसमें अमेरिका ने इंपॉर्टेंट हेल्प दी है रियल टाइम, उसकी चर्चा करेंगे। कौन सी हेल्प दी है, ना तो अमेरिका स्वीकार कर पा रहा है ना हम बता पा रहे हैं। साथ में भैया जी इंडियन IT इंडस्ट्री के बारे में भैया मेरे नेगेटिव से नेगेटिव खबरें आ रही हैं। हमारा भी सेक्टर में व्यक्तिगत निवेश है, हमारे कई स्टूडेंट्स भी परेशान हैं, इसलिए हम उसका भी चर्चा करेंगे। ये हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा, आनंद के साथ देखिएगा। IT सेक्टर में हम historical point of view present करेंगे, आपका दिल खुश नहीं होगा तो भैया जी हमारा नाम बदल देना आप ये वीडियो देखकर। अब दोस्तों लोगों को मोदी जी बड़े बुरे लगते हैं, कारण यही है भैया कि भैया G20 समिट हो रही है। अब ये अगर आमतौर पे मोदी जी नहीं होते तो पूरा खेल दिल्ली में ही खत्म हो जाता, किसी को कानों कान खबर नहीं होती। लेकिन मोदी जी क्या कर रहे हैं, बेटा आ जाओ, सीधा Arunachal प्रदेश में मीटिंग करवा रहे हैं। आ जाओ चाइनीज चीनियों, तुम्हारा जो है झंडा लाल है, पिछवाड़ा भी लाल कर देंगे। क्या हो रहा है भैया ऐसा? भैया जी चीन जो है स्टेपल वीजा देता है। अगर भारतीय कोई सैन्य अधिकारी है वो Arunachal प्रदेश में तैनात है और वो अगर चीन जाना चाहता है तो उसके वीजा पे स्टेपल ठोक देते हैं ये। तो अब भैया तुम्हारे राजदूत तो आएंगे, देखते हैं उनके पासपोर्ट पे तुम क्या ठोकते हो भाई साहब, देख लो, बताओ क्या कर सकते हो। आए तो दिक्कत, नहीं आए तो और भी बड़ी दिक्कत। बड़ा असमंजस विडंबना में फंसा है चीन। बेटा तुम्हारी यही औकात है, यही होना चाहिए तुम्हारे साथ, बिल्कुल सही हो रहा है। अब दोस्तों अमेरिका का हम विरोध करते हैं, लेकिन भैया जी कोई अपन ने जो है कसम नहीं खाई है कि हर चीज में विरोध करना, ना ना, कोई लेफ्ट लिबरल विद्वान समझे हो आप हमें क्या, ना भैया, जो देश के हित को साधने में हमारी मदद करे उसको धन्यवाद देंगे भाई साहब। देखो आप, अमेरिका ने भारत को provide करी है real time intelligence. दिसंबर 2022 की घटना आपको याद होगी, भारत और चीन के बीच संघर्ष हुआ था, बॉर्डर पे बड़ा तमाशा खड़ा हुआ था।
उस संघर्ष में चीनी भारत आ पाए उसके पहले अमेरिका ने भारत को डॉक्यूमेंट दिए थे, मैप दिए थे कि भैया जी संभल जाओ, चीनी घुस सकते हैं। तो इससे पहले कि चीनी आए, हमने भैया जी डंडों को तेल पिला के रख लिया था भाई साहब ढंग से। और फिर भैया डंडों का जो असर है वो तो चीनियों ने देख लिया है मजे से। मुद्दे की बात यह है कि हमारी आर्मी तो तैयार होगी ही होगी भाई साहब, लेकिन मौके पर अगर कोई एक्शनेबल इंसाइट मिल जाए, मतलब जिसपे हम कोई पॉइंट मिल जाए और हम एक्शन ले सकें, तो भैया जी एक और एक ग्यारह होते हैं भाई साहब, उसका महत्व है। तो भैया जी अमेरिका के प्रवक्ता से पूछा गया कि भैया जी कोई मदद करे हो क्या, तो उन्होंने कहा भैया जी हम कंफर्म नहीं कर सकते हो, यहाँ भारत ने भी कंफर्म नहीं किया है, हमने भी कुछ नहीं कहा है, सोर्सेज के हवाले से ये चीज बताई गई है। तो भैया जी सच हो तो बहुत अच्छी बात है, अमेरिका अगर भारत की मदद कर रहा है तो वो इनडायरेक्टली अपनी खुद की मदद कर रहा है। भैया जी कितने बार हम डिस्कस कर रहे हैं कि यदि भारत मजबूत बनता है तो अमेरिका का भविष्य सुरक्षित बना रहेगा। भैया जी आपके लिए तो वही केस है कि हर लगे ना फिटकरी और रंग भी हो जाएगा चोखो, मतलब कोई खर्च ही नहीं होना, ना आपकी हल्दी लगनी ना फिटकरी लगनी, और मोदी जी ऐसा रंग चढ़ाएंगे भाई साहब कि दुनिया देखेगी। आप शांति से अमेरिका में बैठो, हमें संभालने दो पूरा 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 हिंद महासागर, इंडो पैसिफिक एरिया, आपकी टेंशन खत्म कर देंगे भाई साहब। बस हमारी राह में फालतू के रोड़े मत अटकाओ, और अटकाओगे तो भैया जी गालियां भी खाओगे, सीधी सी बात है भैया जी, कोई ऐसी दोस्ती वाली थोड़ी है अपनी। अब दोस्तों जे हैं भैया Rupert Murdoch, पता नहीं भैया जी हम सही नाम बोल रहे हैं या गलत नाम बोल रहे हैं, नाम छोड़ो आप तो शकल देख लो इनकी, उम्र देखो भैया जी बानवे साल है, कब्र में पांव लटके हुए हैं इनके, लेकिन भैया जी फेरे लगाएंगे शादी के, सेर सजाएंगे अपनी। कौन सी शादी कर रहे हैं सोचो, पांचवी शादी कर रहे हैं। अब आप कहोगे कि बूढ़े बब्बा की पांच शादियां तो हो रही हैं, लेकिन ये हैं को भैया, तो ये भैया जी पूरी दुनिया की मीडिया इनकी मुट्ठी में है। जे ही हैं भैया जी, जे अमेरिका में उल्टी करते हैं, हमारे देश में उसको रबड़ी बना के परोसा जाता है भैया देश की जनता को। हमारी अखबार जो है इन्हीं के अखबारों को कॉपी पेस्ट करते हैं भाई साहब। उदाहरण के रूप में Wall Street Journal, New York Post, भैया जी इन्हीं अखबारों की चलती है हमारे देश में, और उसी न्यूयॉर्क पोस्ट में इन्होंने अपनी शादी की खबर छाप दी। साठ साल की ये महिला है, इनसे ये शादी कर रहे हैं, बोल रहे हैं, खुद बोल रहे हैं, हम नहीं बोल रहे, खुद बोल रहे हैं कि ये हमारी लास्ट शादी है भैया, इसके बाद तो हम पता नहीं कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। हमने भी कहा ये शुभकामनाएं, लेकिन भैया जी अब आपके वानप्रस्थ के दिन चल रहे हैं, सन्यासी बन जाओ, थोड़ा मीडिया को आजाद कर दो।
अगले जन्म के बारे में सोचो, इस जन्म में तो पाप कर्म तुमने बहुत कर दिए, अब अगले जन्म की सोचो जरा थोड़ी बहुत। इसी बीच भाई साहब देखो, याद होगा आपको ICC international criminal court Putin के खिलाफ भैया जी वारंट जारी किए थे। पुतिन ना हुए कोई अरे गहरे नत्थु गहरे हुए कि कॉलर पकड़ के जो है तुम उनको खचोड़ लोगे कोर्ट में। अरे भैया जी देख लो, ये पुतिन के दोस्त हैं, इनका कहना है कि आईसीसी कोर्ट और उसके जज, अब आसमान देखियो ढंग से, क्योंकि भैया जी मिसाइल आ सकती हैं, गिर सकती हैं, समुद्र से ऐसी दागेंगे कि पूरी कोर्ट की बिल्डिंग धुआं धुआं हो जाएगी। बहुत सही कहे हो भैया जी, कोर्ट ने अपने कुर्ते में रहना सीखना चाहिए। मतलब तुम्हारा भैया जी न्याय क्षेत्र नहीं है, रशिया आपका जुरिस्डिक्शन नहीं है, उन्होंने साइन किए थे, वो पीछे हट गए, आप फालतू में जो है अखबारी घोड़े दौड़ा रहे हो, तो पुतिन साहब संटियां तो फटकारेंगे भाई साहब ढंग से, मौका काहे छोड़ेंगे वो। इसी बीच भैया जी Xi Jinping पहुंचे हुए हैं कहाँ, रूस में, तो बोल बदल गए हैं। अभी तक कह रहे थे कि सभी देशों ने एक दूसरे की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी का सम्मान करना चाहिए, क्षेत्रीय संप्रभुता का सम्मान करना चाहिए, एक दूसरे की जमीन नहीं कब्जाना चाहिए। लेकिन आप क्या बोल रहे हैं कि भैया जी रूस की जो सुरक्षा चिंताएं हैं उनका ध्यान रखना चाहिए पश्चिमी देशों ने। तो भैया ये बात तो सही है। अरे भैया पुतिन साहब के पास दो विकल्प थे, या तो अपनी जमीन पर लड़ें या यूक्रेन में लड़ें। तो उन्होंने यूक्रेन का चुनाव किया कि भैया लड़ना नहीं है तो यूक्रेन में लड़ें, और हर अकलमंद व्यक्ति यही करता है। हमने किस चीज की सजा भुगती इतिहास में, बताओ आप। हमारी यही कल्पना, हमारे इतिहास में यही लिखा हुआ है कि हम कभी दूसरे की जमीन पे जाके हमने हमला नहीं किया, हमने हमेशा अपनी जमीन पे लड़ाई लड़ी, तो जमीन गवाई भी हमने। इसलिए पुतिन साहब जो है यूक्रेन में लड़ाई लड़ रहे हैं। अगर बाइडन बब्बा जो है दिमाग से काम लें तो युद्ध तो कल खत्म हो जाएगा, लेकिन भैया जी इनको तो भैया जी गर्मी चढ़ी है, इनको तो भैया पुतिन को हटाना है, हटा लो पुतिन को भैया जी, अब दो साल बचे हैं, तुम्हारा खुद का चुनाव आ गया है, देखते हैं कौन पहले हटेगा। इसी बीच भाई साहब हमारे यहाँ बड़े बड़े एक्सपर्ट भैया रोज खर्रे निकाल रहे हैं, रिपोर्ट निकाल रहे हैं कि आईटी सेक्टर का तो भैया जी फुल स्टॉप लग गया, सवालिया निशान लग गया, बोले ये दिक्कत है वो दिक्कत है, अमेरिका में बैंक बैठ गया, ये हो गया वो हो गया। अब हम बताएं आपको ढंग से, हमारा निवेश से टीसीएस में भी मेरा निवेश है, निफ्टी आईटी इंडेक्स में भी हमारा निवेश है, और इतना एलोकेशन जितना हमने कर रखा है आईटी स्टॉक को हमने कभी नहीं किया। और भैया जी गिरावट आएगी तो हम खरीदने के लिए बैठे हैं, इसलिए आप हमारी बात सुन के खरीदना बेचना मत। हम इंटरेस्टेड पार्टी हैं, हमारा निवेश है, हम जो चर्चा कर रहे हैं वो ऐतिहासिक डेटा है, आप गूगल पे जाके सर्च कर लो, हम कोई बढ़िया कोई खोज के डेटा थोड़ी लेके आ रहे हैं आपके सामने।
गूगल पे सर्च कर लेना आप टीसीएस का शेयर का चार्ट बताओ हमें, खुल जाएगा आपको। मैक्सिमम ड्यूरेशन ले लीजिए आप। अब आप देखो, बात है सितंबर 2008 की। हम भैया नए नए शेयर मार्केट में आए थे, हमारी भी भैया नई नई मूछें दाढ़ी आई थी उस जमाने में। तो भैया जी बिल्कुल बड़े बहुत बहुत चौड़े में थे, बहुत कॉन्फिडेंस था। और जैसे ही घुसे लेमन क्राइसिस आ गया, मार्केट टूट गया भाई साहब, इतना बड़ा कांड हुआ था। उसके बाद जनवरी 2009 का टीसीएस का दाम देखो आप, टीसीएस आधा हो गया था, 127 पे खड़ा था 30 जनवरी 2009 पे। और आज आप देखो टीसीएस कहाँ है भैया, आज टीसीएस खड़ा है 3116 के दाम पे। अब इसमें डिविडेंड आते होंगे, बायबैक वगैरह भी आते रहे होंगे, बोनस बोनस भी आते रहे होंगे, बट एडजस्टेड दाम है ये आपके सामने। आप देख लो भैया, एडजस्टमेंट के बाद ये दाम है आपके सामने, 127 से 3116 हो गया टीसीएस का दाम। मतलब मतलब जा है भैया के फालतू में ये राई को पहाड़ बना रहे, तिल को ताड़ बना रहे जी। देख लो ना आप, जो यहाँ गिरे थे भैया जी, जहां गिरे थे, ये अभी 2020 में कोरोना क्राइसिस में गिरे थे, आज कहाँ टीसीएस खड़ा है, यहाँ खड़ा है। कंपनी की क्वालिटी में अगर दम है तो शेयर ऊपर चढ़ता ही चढ़ता है, ये हम कहना चाह रहे हैं। खरीदने बेचने की राइट रिकमेंडेशन नहीं दे रहे। आप तो इतिहास देखिए और फिर तय कीजिए कि भैया जी क्या आपने टेंशन लेना बनता है। हाँ, यदि कोई व्यक्ति ट्रेडर है, एक महीने दो महीने के लिए उसने निवेश किया है तो उसने टेंशन लेना ही चाहिए, क्योंकि भैया टेंशन की जिंदगी में टेंशन लिखी होती है। T for trader, T for tension. लेकिन यदि इन्वेस्टर है कोई व्यक्ति, तो भैया जी इन्वेस्टर का सबसे बड़ा हथियार होता है इंतजार, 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 इंतजार करो, सनम मिलेंगे आपको, बस आप इंतजार तो कर लो थोड़ा सा। बशर्ते कंपनी की क्वालिटी में, सेक्टर की क्वालिटी में आपको भरोसा होना चाहिए, क्वालिटी इंटैक्ट होना चाहिए। तो इस हिसाब से आप नजरिया बनाइए, अपना व्यू पॉइंट जो आपका फाइनल बने। आप जो है बड़े बड़े एक्सपर्ट की बात भी सुन ली है आपने, हमारी बात भी देख लो, टीसीएस इन्फोसिस के शेयर पिटे हुए हैं वो भी आपको पता है। तो जो आपका कंसोलिडेटेड फाइनल व्यू बने उसके अनुसार आप आगे बढ़िए। हर केस में आप जो भी करो, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। इसी बीच दोस्तों, आप में से जिन लोगों ने ऑप्शंस का कारोबार किया है उनको एक चीज पता है कि भैया जी अगर आप ऑप्शन सेल करो तो मार्जिन भले ही ज्यादा लगता है, लेकिन जीतने की, पैसा कमाने की संभावना अधिक होती है। लेकिन जब आप ऑप्शन सेल करते हो तो डर क्या लगता है कि यार यार लॉस अनलिमिटेड हो जाएगा।
तो कैसे हम इस लॉस को भी लिमिटेड करें, मतलब जीत की संभावना भी अधिक हो और लॉस भी लिमिटेड हो जाए, वही हम बताएंगे आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स के माध्यम से। आचार्य चाणक्य की जो एडवांस्ड हेजिंग स्ट्रेटजीज हैं वो कवर करेंगे हम इस कोर्स में। आप में से जो लोग हमारे ऑप्शन कोर्स के स्टूडेंट्स हैं उनको तो भैया एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स ज्वाइन करना ही चाहिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आप आत्मनिर्भर एडवांस्ड ऑप्शन कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। जल्दी ही ये चालू होने वाला है कोर्स। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।